We will check the rationalised syllabus of class ten social science. तो इसके लिए सबसे पहले तो हम एन के साइट पे जाएंगे और एन का जो साइट है वो आपको बिल्कुल ऑथेंटिक चीज़ें बताएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एन में list of rationalised content in text book for class tenth, इसे हम क्लिक कर लेते हैं और इसे हम डाउनलोड कर लेते हैं। ऑल्दो मैंने डाउनलोड कर रखा है, ओपन करते हैं, वर्ड में खोल लेते हैं और यहाँ पे आप देख सक रहे होंगे कक्षा दस की पुस्तकें, कक्षा दस की पुस्तकों में पुनर्संयोजित पाठ्य सामग्री की सूची यानी list of rationalised content in text book for class ten और नीचे उर्दू में भी लिखा हुआ है। और आपको इसमें ये तीनों ही भाषाओं में यानी कि हिंदी, इंग्लिश और उर्दू तीनों ही भाषाओं में सभी विषयों के जो भी Rationalised कंटेंट है, जो भी deleted कंटेंट है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये तकरीबन बत्तीस पेजों का है, ये इसमें आप सब कुछ देख सकते हैं। तो हमें देखना है Social Science की क्या-क्या deleted पोर्शन है। तो पहले यहाँ तो हिंदी मीडियम में है, यहाँ भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ से इंग्लिश मीडियम स्टार्ट होता है, यहाँ पे हम लोग चेक कर लेते हैं। ये मैथ्स का हो गया, then maths के बाद हमारा जो विषय स्टार्ट होता है वो यहाँ से स्टार्ट होता है वन ज़ीरो डबल सिक्स History, ठीक है, history India and the contemporary world. इसमें आप देख सकते हैं कि आ, कोई चेंज नहीं हुआ, पुस्तक में कोई बदलाव नहीं हुआ, तो यहाँ नो चेंजेस लिखा हुआ है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कंटेम्प्रेरी इंडिया टू, ये Geography की बुक है। इसमें चैप्टर वन में रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट वाला जो चैप्टर है उसमें पेज नंबर टू थ्री, फिर पेज नंबर इलेवन ट्वेल्व, इसमें जो भी कंटेंट है वो सारे deleted है। इसके बाद चैप्टर नंबर टू जो forest and wild life resources है उसमें भी कुछ पेजेस फोर्टीन टू एटीन deleted है। Then chapter four agriculture में फोर्टी थ्री से लेकर forty six page number deleted है। Then again chapter six manufacturing industries, इसमें भी जो पेजेस deleted हैं उसका लिस्ट सामने दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद आते हैं हम वन ज़ीरो सेवन ज़ीरो जो कि विषय का कोड है और वो है अंडरस्टैंडिंग Economic डेवलपमेंट, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। और ये है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स टू, इसमें आप देख सकते हैं कि जो चैप्टर नंबर थ्री है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी, इसमें पेज नंबर ट्वेंटी नाइन से थर्टी एट, यानी कि ये पूरा chapter, full chapter is deleted. Then again chapter number four gender, religion and caste, इसमें से फोर्टी सिक्स से लेके forty eight page and forty nine page, इसमें जो इमेजेस हैं वो सारे deleted हैं। Then chapter number five पे पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट्स, ये भी फुल चैप्टर deleted है। चैप्टर नंबर सिक्स पे पॉलिटिकल पार्टीज, ये फुल पेज deleted है, पेज नंबर सेवेंटी सिक्स पूरा डिलीट है, इसे क्रॉस कर लेंगे आप लोग ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। फिर chapter number eight challenges to democracy, ये फुल चैप्टर deleted है। तो इस तरीके से हमने देखा कि Social Science के कौन-कौन से चैप्टर्स deleted है, कौन-कौन सा पोर्शन deleted है। इसके अलावा भी आप सभी विषयों के बारे में इस साइट पे देख सकते हैं। तो इसके साथ ही आप सबों को एग्ज़ाम की बहुत-बहुत शुभकामनाएं।